सऊदी अरब ने global mining industry में एंट्री कर ली है। दरअसल सऊदी अरब ने वैले की 26 बिलियन डॉलर मूल्य की कॉपर और निकिल यूनिट में माइनॉरिटी हिस्सेदारी खरीदने की डील की है। ब्राजील के Vale Group की ओर से कहा गया है कि हम बेस मेटल ऑपरेशन में 13 फीसद हिस्सा कुल 3.4 बिलियन डॉलर में नगद बिक्री के लिए दो अलग अलग समझौते कर रहे हैं। सऊदी अरब की माइनिंग कंपनी और पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड के बीच बने ज्वाइंट वेंचर के पास डिवीजन का दस फीसद हिस्सा होगा। सर, सऊदी की इस बाजार में एंट्री का मतलब?
सऊदी अरब ने तेल से बाहर निकलकर खनन उद्योग में बड़ा हाथ रखा है और चूँकि सऊदी गवर्नमेंट के फंड के पास जो सॉवरेन वेल्थ फंड है उसके पास काफ़ी पूंजी और काफ़ी पैसा है और इसलिए ये एक बड़ा इन्वेस्टमेंट माना जा रहा है। जो कंपनी बनाई गई उसका नाम एनारा मिनरल्स है। तीन दशमलव चार बिलियन डॉलर की कैश डील हुई है, यानी तीन दशमलव चार बिलियन डॉलर का कैश ट्रांजेक्शन सऊदी अरब की तरफ से इसको खरीदने के लिए किया गया। कॉपर के साथ निकल में भी सऊदी अरब अपना निवेश कर रहा है। अब दुनिया के खनन उद्योग में पूंजी की कमी है क्योंकि दुनिया की बाकी बड़ी कंपनियां और बैंक्स माइनिंग में उतना पैसा लगाने को तैयार नहीं है। ब्याज दरें बढ़ने के साथ चूंकि माइनिंग लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट होता है, पूंजी लगानी पड़ती है और उस पर रिटर्न लंबे समय में आता है, इसलिए बैंक्स माइनिंग कंपनियों को या माइनिंग में इन्वेस्टमेंट से थोड़ा हिचकते हैं और कंपनियां भी निवेश के लिए ब्याज का बोझ उठाने को तैयार नहीं है। ऐसी स्थिति में सॉवरेन वेल्थ फंड्स की पूंजी बड़ा सोर्स बन रही है और सऊदी अरब को अब यहाँ अवसर मिलता दिखाई दे रहा है। कॉपर बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि कॉपर और निकल ये दो ऐसी धातुएं हैं जो भविष्य के सबसे महत्वपूर्ण मेटल्स होने वाली हैं। कॉपर के बिना भविष्य में में इलेक्ट्रिसिटी की कोई भी क्रांति या ई व्हीकल की कोई क्रांति नहीं हो सकती। पूरी दुनिया में नेटवर्क, बिजली के नेटवर्क बदले जा रहे हैं, वहाँ पर कॉपर की ज़रूरत है। और निकल दूसरी सबसे महत्वपूर्ण धातु है जिसका असर, असर जिसका की ज़रूरत और जिसकी मांग ईवी में होने वाली है। तो सऊदी ने तेल की बादशाहत के साथ ईवी से जुड़े हुए, इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़े हुए मिनरल्स के बाजार में भी निवेश करना शुरू किया और कंपनियों में हिस्सेदारी लेनी शुरू की है।